17.2 साधारन नमक, कॉमन सॉल्ट समुद्र के खारे पानी में 30-35 ग्राम लवन प्रती लीटर होता है इसमें मुख्यता सोडियम क्लोराइड होता है जिसे साधारन नमक के नाम से जाना जाता है 17.2.1 नमक का निर्मान, मैनुफेक्चर ओफ सॉल्ट समुद्र के किनारे समुद्र के जल को उतले गड़ों में इकठा करके वाश्पेक्रित होने के लिए छोड़ दिया जाता है जल के वाश्पेक्रित होने पर कच्चा नमक बच जाता है जिसमें नमक के अलावा बहुत से और लवन भी रहते हैं तथा कुछ मात्रा में रेत भी पाई जाती है चित्र एक इसको शुद्ध तथा क्रिस्टली कृत कर उप्योग में लाया जाता है समुद्री जल से नमक बनाने का काम मेहनत के साथ साथ सतरकता से किया जाने वाला कारे है नमक में पाई जाने वाली अशुधियों को दूर करने के साथ साथ उसमें अन्य आवश्यक पदार्थों को मिलाया जाता है जैसे नमक में आयोडीन यह पोटेशियम आयोडेट के रूप में मिलाया जाता है क्या आप बता सकते हैं कि नमक में आयोडीन क्यों मिलाते हैं विश्व के कुछ भागों में नमक की खदाने पाई जाती हैं अनुमान है कि यह खनीज नमक समुद्र के किसी हिस्से के सूख जाने से बना होगा नमक हमारे भोजन का एक आवश्य घटक है किन्तु क्या हम समुद्री जल का उपियोग भोजन बनाने के लिए कर सकते हैं जैविक प्रक्रियाओं में भी नमक का बहुत अधिक महत्व होता है अता हमारे भोजन में इसकी उचित मातरा होनी चाहिए शरीर में इसकी अधिक मातरा उच्च रक्त चाप हाई ब्लड प्रेशर तथा कम मातरा निम्न रक्त चाप लोग ब्लड प्रेशर का एक कारण है क्या आप जानते हैं कि पैकेट बंद नमकीन खाद्य पदार्थों जैसे सेव वाच चिप्स में भी नमक बहुत अधिक होने के कारण ये स्वास्ते के लिए हानी कारक होते हैं 17.2.2 उप्योग यूसेज पहला खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाने के लिए नमक का उप्योग परीरक्षक के रूप में किया जाता है यह खाद्य पदार्थों में बैक्टीरिया की व्रिधी को रोकता है 2. साधारा नमक हमारे दैनिक जीवन में उप्योग आने वाले कई पदार्थों जैसे कास्टिक सोडा, बेकिंग सोडा, कपडे धोने का सोडा, विरंजक्चुन, आधिके निर्माण के लिए महत्तुपून कच्चा पदार्थ है 3. नमक और शक्कर के पानी में घुलने से बने पुनर योजी विलियन ओरल रिहाइडरिशन सॉलूशन, ओ आरस का उप्योग शरीर में जल की मात्रा कम हो जाने पर प्रात्मिक उप्चार के लिए किया जाता है 17.3 खाने का सोडा, बेकिंग सोडा खाने के सोडा का उप्योग प्राय रसोई घर में खादे पदार्थों को स्पंजी बनाने के लिए किया जाता है कभी कभी इसका उप्योग खाने को शीग्रता से पचाने के लिए भी किया जाता है इसका रासायनिक नाम sodium hydrogen carbonate है इसे sodium bicarbonate भी कहते हैं इसे sodium chloride का उपयोग कर salve ammonia विधी, salve ammonia process द्वारा बनाया जाता है NaCl plus H2O plus CO2 plus NH3 is equal to NH4Cl ammonium chloride plus NaHCO3 sodium hydrogen carbonate पिछले अध्याय में आपने sodium hydrogen carbonate के pH मान की जांच की थी क्या आप यह बता सकते हैं कि इसका उपयोग अमली विलियन को उदासीन करने के लिए क्यों किया जाता है खाने के सोडे को गर्म करने पर यह अपगटित होकर sodium carbonate बनाता है और carbon dioxide gas निकलती है ट्वाइस NaHCO3 गर्म करने पर Na2CO3 plus H2O plus CO2 gas 17.3.1 उपयोग यूसेज पहला बेकिंग पाउडर बनाने में बेकिंग पाउडर खाने का सोडा एवं टार्टरी कमल का मिश्टन है जब बेकिंग पाउडर को जल में मिलाया जाता है तब अभिक्रिया निम्ना नुसार होती है NaHCO3 plus H plus charge अमल से इस इक्वल टू CO2 gas plus H2O plus अमल का सोडियम लवन इस अभिक्रिया में उत्पन carbon dioxide के कारण bread, खमण और cake फूल जाते हैं जिससे वे मुलायम और spongy हो जाते हैं दूसरा sodium hydrogen carbonate का पेट की अमलियता acidity कम करने में प्रती अमल एंटासिट के रूप में उप्योग होता है शारी होने के कारण यह पेट के अमल को उधासीन करता है तीसरा इसका उप्योग सोडा अमल अगनी शामक यंत्र में किया जाता है